एक बार फिर चीज़ों को सिंपल बनाते हुए, एक बार फिर ये कॉन्फिडेंस लेते हुए कि spoken english बहुत ही इजी सब्जेक्ट है सीखने के लिए, कोई कॉम्प्लिकेशन नहीं है, बहुत आसान बनाइए। जैसे आप अपनी मातृभाषा में आसानी के साथ अपने आप को एक्सप्रेस कर लेते हैं, इसी तरह से आप English को भी एक्सप्रेस कर सकते हैं। अगर आपके पास 30-40 आई मीन टोटल स्ट्रक्चर्स हैं, ऐसे ही एक Structure को मैं आप, आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। हो सकता है कि आपने इस Structure को अब तक ना सुना हो, पर याद रखिएगा ये Structure यूज़ बहुत होता है। जितने भी अच्छे Speakers हैं वो इस Structure को यूज़ करते हैं। इसलिए आपको ये नहीं कि आपको बहुत आई मीन बिलो एवरेज की स्पोकन बोलनी है, आप एक अच्छी, आ, स्पोकन को ही इस तरह से शुरू कर सकते हैं कि वही आपका बेस बन जाए। है ना मज़ेदार बात? यानी कि आपकी जो शुरुआत हो वही दूसरे लोगों से इतनी एडवांस में हो कि जहां लोग ख़त्म कर रहे हो अपनी बात को, अपने स्टैंडर्ड को, वहां से आप शुरू करें। तो ऐसी ही एक चीज़ को, ऐसे ही एक Structure को मैं शेयर कर रहा हूं। और यहाँ पर मेरा Structure होगा कि जब भी आप किसी को सलाह दें तो अब आप क्या मॉडल लगाएं, उस मॉडल के अंदर वो सब कुछ छुपा होता है। मॉडल का मीनिंग होता है जिसको हम कई बार हेल्पिंग वर्ब कहते हैं, वो हेल्पिंग वर्ब नहीं होती, वो भाव देने वाली आई मीन वर्ब होती है। याद रखिएगा, एक जो मेन वर्ब होती है वो एक्शन बताती है, लेकिन एक्शन से पहले जो आप वर्ब लगाते हैं, जैसे पिछली वीडियो में आपने देखा था वुड लाइक लगाया था, तो वुड लाइक बेसिकली क्या है, आपकी इच्छा या प्लान को बताते हैं। तो आपको ये नहीं कहना है कि मैं योजना बना रहा हूं कि कल मैं दिल्ली जाऊं, तो आप क्या कहेंगे, I would like to go to Delhi. इसी तरह से जब आप किसी से कहो कि भाई तुम एक काम, मेरी तुम्हें सलाह है कि तुम डॉक्टर के चले जाओ, मेरी तुम्हें, तुम्हें सलाह है कि तुम मेहनत करो, मैं तुम्हें सलाह दे रहा हूं कि तुम्हें मेहनत करनी चाहिए, मैं, मेरी सलाह है कि तुम मेहनत करो, कुछ भी बोलो आप, अगर आप वर्ड आई मीन सेंटेंस के बाद में क्या है इस पर जाओगे तो कंफ्यूजन के अलावा कुछ नहीं मिलेगा। ऐसी लर्निंग को पीछे छोड़ दो बिल्कुल, क्योंकि पहले आप सेंटेंस के लास्ट में जाएंगे, वहां पर आप देखेंगे, फिर आप पहले आएंगे, फिर आप उसे बोलेंगे, कोई सेंस बनती है? तो सिंपल सी बात यह है कि जब भी हम किसी को कोई सलाह दें, इस Structure का यूज करें। Structure क्या है? इसका नाम है had better. ये पहली बार कई लोग सुन रहे होंगे, पर कई लोग एकदम से कहेंगे हैड को तो पास्ट में यूज करते हैं और ये तो हैव की सेकंड फॉर्म होती है। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। आप लिमिटेड आई मीन एजुकेशन को लेकर कभी भी सफल नहीं हो सकते। इसीलिए मैं कहता हूं कि बार-बार एक अच्छी डिक्शनरी को पढ़ना सीखें और एक वर्ब को किस तरह से डिफरेंट सिचुएशन और कॉन्टेक्स्ट में यूज किया जाता है, यही आपकी मास्टरी है। और याद रखिएगा, world expects mastery from you. ये दुनिया आपसे मास्टरी एक्सपेक्ट करती है, इसलिए मास्टरी की तरफ बढ़िए। मैं जब आपको स्पोकन सिखा रहा हूं तो मेरे एफर्ट आपको इस तरह से लगेंगे कि आप मास्टरी की तरफ जाएं।
अब आप किसी को सलाह देना चाहते हैं कि तुम डॉक्टर के चले जाओ, अच्छा रहेगा, तुम मेहनत करो, मेरी सलाह है कि तुम अच्छा, आई मीन मेहनत करो, कुछ भी आप बोलें, किसी को आप सलाह दे रहे हैं तो आप स्ट्रक्चर यूज करेंगे हैड बेटर, हैड बेटर। अब इस हैड बेटर को हम कैसे यूज करेंगे? कई बार आप देखेंगे कि लोग बेटर को तो ऑलरेडी यूज करते हैं, you better go there, you better go there, better you go there, ऐसे भी बोल देते हैं, क्योंकि स्पोकन में हम बहुत सारे ग्रामर को नहीं लगाते, लेकिन रियल स्ट्रक्चर जो है वो बेटर नहीं है। मैं आपको बताऊं, ये क्वेश्चन आया था, you better go there, better you go there, you should better go there, you had better go there. और जब मैंने ग्रामर के आई मीन, uh, कैट में ये क्वेश्चन था, तो जब लोगों ने मुझसे पूछा कि इसमें सही कौन सा है, हम तो कंफ्यूज हो गए, मुझे, हमें तो फोर्थ तो बिल्कुल भी नहीं लग रहा। मैंने कहा फोर्थ ही है। बेसिकली हैड बेटर एक अपने आप में एक फ्रेज की तरह एक सेंस क्रिएट करता है। शुड बेटर कोई वर्ड नहीं होता, बेटर भी नहीं होता, लेकिन हम बोल देते हैं। तो आज आप हैड बेटर के साथ बोलो और मान लेते हैं आप किसी को कह रहे हो यार अच्छा रहेगा तुम मेहनत करो, तो आप क्या कहेंगे, you had better, you had better work hard. Work हमारी वर्ब हो गई और हार्ड मेहनत करने की English है, इतनी तो आप जानते ही, ठीक है ना। तो ये हैड बेटर बेसिकली पास्ट नहीं है, ध्यान रखिएगा, ये इस टाइम ऑफ स्पीकिंग से चलेगा, ये प्रेजेंट भी है और ये फ्यूचर भी है। अच्छा रहेगा दस साल बाद तुम एक मकान मुंबई में खरीदो, so you had better buy a house after ten years in Mumbai, यानी कि फ्यूचर में भी हैड बेटर यूज हो रहा है। और आपको क्या पढ़ाया गया था कि हैड पास्ट होता है हैव का। अरे भाई हैड बेटर भी एक एक्सप्रेशन होता है। और अगर इसमें आपको नोट लगाना है तो अब आपको बेटर के बाद में नोट लगेगा। अच्छा रहेगा तुम वहां ना जाओ, अच्छा रहेगा तुम वहां ना जाओ, you had better not go there. अच्छा रहेगा तुम यहां ना आओ, you had better not come here. अच्छा रहेगा तुम ये ना करो जो कर रहे हो, you had better, you had better not do it. इतना सा कहना है। अब आपको करना क्या है, जितना मैंने एग्जाम्पल देना था वो दे दिया है। अब आप खुद सोचिए कि प्रेजेंट में आप किसी को अपने घर में, अपने दोस्तों में क्या सलाह देना चाहते हैं। अगर आप, आपका एक फ्रेंड है, बार बार लेट हो जाता है, तो उससे कहेंगे भाई you had better not get late, you had better not get late, ठीक है ना। You had better come in time, तुम अच्छा रहेगा तुम समय से आओ। क्लियर है? तो अब आपको समझना यह है कि प्रेजेंट में कुछ सेंटेंस को बोलना है, और अब आप अगर मेरी बात मानेंगे तो आप फ्यूचर का कोई भी एडवर्ब लगाते हुए, फ्यूचर का कोई भी टाइम लगाते हुए, एडवर्ब भी भूल जाइए, कि कल अच्छा रहेगा तुम कल यहाँ आओ, अच्छा रहेगा दस दिन बाद आओ, अच्छा रहेगा बीस साल बाद ये काम करो। यानी कि फ्यूचर को इन्वॉल्व करते हुए अब आपको बोलना है। जब आप ऐसा करेंगे, यहाँ साइकोलॉजिकल आपके अंदर एक चेंज आएगा कि हैड बेटर को आप प्रेजेंट में भी यूज कर रहे हैं और सडनली आपका माइंड उसे फ्यूचर में भी देखना शुरू कर देगा। पास्ट में ये यूज नहीं होगा, पास्ट में इसके लिए हम अलग से ढूंढेंगे, वो अलग बात है। सो हैड बेटर का आज का असाइनमेंट क्या है आपका कि प्रेजेंट में आप दस से बारह लोगों को दो दो सेंटेंस देकर सलाह दो, और ठीक है, और दस बारह लोगों, आई मीन दस बारह सेंटेंस और ऐसे बोलो पांच सात लोगों के साथ, दो लोगों के साथ, दस लोगों के साथ, कि जिसमें आप फ्यूचर को आप इन्वॉल्व करो। अगर आपने इतना काम कर दिया तो समझ लीजिएगा ये स्ट्रक्चर अब आपकी जुबान पर आ जाएगा और आप इसे पॉजिटिव सेंटेंस में भी यूज करेंगे और नेगेटिव में भी करेंगे। ये यूज वाली इन्हीं दो स्ट्रक्चर में यूज भी होता है, ठीक है। तो अब आप हैड बेटर का यूज करें और यूज करें, ठीक है ना। You had better start doing it now, you had better start doing it now. अच्छा रहेगा तुम अभी करना शुरू कर दो। सो ये रही एक छोटी सी लर्निंग, लेकिन बहुत इफेक्टिव है। आशा करता हूं कि ये वीडियो आपके काम आएंगे। अगर हाँ तो वायदा करिए मुझे कि आप इसे शेयर जरूर करेंगे। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। इससे पहले भी बहुत सारी वीडियोस मेरे चैनल पर इन्हीं जानकारी के साथ पड़ी हुई है, उनको भी देखते रहिएगा। Keep enjoying. Thank you very much.